Hi everyone welcome back my channel कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे। क्या आपके बाल भी इसमें सफ़ेद हो रहे हैं और आप उनमें डाई करना नहीं चाहते हो? तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसा हेयर मास्क जो आपके सफ़ेद बालों को काला करेगा। उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मेरा नाम है सीमा जेटली और मेरे चैनल का नाम है Alok Jaitly. तो प्लीज़ चैनल को कर लो सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा जैसे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जाती रहे। होता क्या है कि जब आपके बाल ग्रे होने लगते हैं, सफ़ेद होने लगते हैं, तो ऐसा लगता है कि कलर लगाएं। जब आप कलर लगाते हो तो जब आप कलर लगाना शुरू करते हो ना, तो उससे क्या होता है कि धीरे-धीरे आपके बाल सारे सफ़ेद हो जाते हैं। तो इससे बचने के लिए आप नेचुरल चीज़ों की तरफ जाइए। नेचुरल चीज़ें क्या करती हैं, आपके बालों को धीरे-धीरे काला करेंगी। जो आपके काले बाल हैं वो सफ़ेद होने लगे हैं, उनको वहीं पर रोक देंगी। तो ये फ़र्क होता है नेचुरल चीज़ों में और डाई में। डाई आपके बालों को सफ़ेद कर देती है, जो आपके काले बाल भी हैं उनको जल्दी ही सफ़ेद हो जाते हैं, वो उनको सफ़ेद कर देती है। और नेचुरल चीज़ें क्या करती हैं, आपके बालों को धीरे-धीरे काला भी करेंगी, साथ में जो आपके बाल बाल सफ़ेद होने लगते हैं उनको वहीं पर रोक देती है। लेकिन आप कहोगे कि बाल तो काले होते ही नहीं है, होते हैं। आप उनको रेगुलर चीज़ों को उनको यूज़ करिए, तब आपको फ़र्क दिखेगा। शैम्पू कम से कम करें। जब आप नेचुरल चीज़ों को यूज़ करते हो ना तो शैम्पू कम से कम करो। शैम्पू की जगह क्या करना है वो भी मैं आज आपको बताऊंगी, क्योंकि होता क्या है कि ये धीरे-धीरे इफेक्ट करती हैं और आप जब शैम्पू कर लेते हो तो उससे उनका सारा कलर निकल जाता है। तो शैम्पू नहीं करना है, शैम्पू की जगह क्या करना है वो भी बताऊंगी। और ये हेयर मास्क हर एज के लोग लगा सकते हैं, इसमें कोई केमिकल तो है नहीं, तो इसको हर एज के लोग लगा सकते हैं। आजकल कम एज के लोगों के भी बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम अगर आपके घर में भी है, अगर आपके घर में बच्चे भी हैं, उनके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो ये हेयर मास्क आप उनके भी अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए ये हेयर मास्क कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा मैं बताऊंगी। और आज मैं ये हेयर मास्क अपने ऊपर ही अप्लाई कर रही हूँ और ये मैं वीक में एक बार लगाती हूँ। आप भी वीक में एक बार लगाओ। अगर आपके बाल ज़्यादा ग्रे हो रहे हैं तो आप वीक में दो बार भी लगा सकते हो, नहीं तो आप एक बार लगाओ और आपको इसके काफ़ी काफ़ी अच्छे बेनिफिट मिलेंगे। इससे आपके बालों का कलर तो होगा ही, साथ में आपके बालों में जो फ्रीजीनेस है, बालों का रफनेस है, वो भी जाएगी। ये आपके बालों को कलर तो करता ही है, साथ साथ ही आपके बालों को स्मूथ करेगा, बालों की ग्रोथ को भी बढ़ाता है। ये हेयर मास्क कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, तो लेट्स स्टार्ट. ये हेयर मास्क
तो ये हेयर मास्क लगाने से पहले आप मेरे बालों को देख लो, थोड़े थोड़े से ग्रे हो रहे हैं, मैंने काफ़ी टाइम से इसको नहीं लगाया है। और अगर आप वीक में एक बार भी इसको लगाते हो तो आप देखोगे आपके बाल काफ़ी अच्छे हो गए। इसको बनाने के लिए आपको चाहिए एक केला। केला आपके बालों को काला भी करता है और केला इस तरह से नहीं चाहिए, आपको थोड़ा सा इस तरह से पका हुआ चाहिए जिसका छिलका भी थोड़ा सा काला हो जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा गला हुआ ना। तो इसके तीन टुकड़े करेंगे और हम इसको जो है मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे। तो ये देख रहे हैं ना, केला मैंने लिया, छिलके सहित ही लेना है। फिर आपको ले लेना है एलोवेरा। एलोवेरा भी मैं इसका जो है पल्प नहीं निकालूंगी, इसी तरह से पूरा डाल दूंगी। केला आपके बालों को काला करता है, एलोवेरा आपके बालों को मजबूत करता है, स्ट्रॉन्ग करता है, चमक देता है।
तो इन सबको मैंने दोनों चीज़ों को पीस लिया है, एक महीन सा बारीक सा पेस्ट बना लिया। ये देखिए, एक बिल्कुल पेस्ट हो गया है, इसको छानने की ज़रूरत नहीं है। केला पका हुआ था तो आराम से हो गया। आप चाहो तो लोहे की कढ़ाई में कर सकते हो, आप चाहो तो इस तरह से बाउल में भी कर सकते हो। तो ये मैंने एक बाउल में इनको दोनों चीज़ों को निकाल लिया है, पीस करके एक महीन पेस्ट। अब इसमें जो हमें तीसरी चीज़ डालनी है वो डालनी है मेहंदी पाउडर। मेहंदी पाउडर ये मैंने घर की ही मेहंदी अपने घर, मेरे घर में पेड़ लगा है, उसको पत्तियों को सुखा करके मैंने पाउडर बनाया। आपके पास नहीं है तो आप बाज़ार की भी ले सकते हो। इसके साथ हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, पूरा अच्छे से एक चम्मच डालेंगे। मेरे बालों के हिसाब से मैं इसमें डालें, आप अपने बालों के हिसाब से डालिएगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा बड़े हैं तो दो केले भी ले सकते हैं और एलोवेरा, और साथ में आप मेहंदी के मैंने दो चम्मच लिए, आप चार चम्मच या पाँच चम्मच भी ले सकते हो। हल्दी भी आप अपने बालों के हिसाब से बढ़ा सकते हो। अब इसको घोलने के लिए हम लेंगे नॉर्मल पानी, और आप चाहो तो चाय का पानी भी ले सकते हो या कॉफ़ी का पानी ले सकते हो, यानी कि चाय का पानी गर्म करके उसको ठंडा करके उससे भी घोल सकते हो, नहीं तो आप नॉर्मल पानी से भी इसको इस तरह से घोलोगे। ये पैक जो है ना आपके बालों को काला करेगा, बालों को स्ट्रॉन्ग करेगा। केला जो होता है ना, केले में पोटेशियम होता है जो आपके बालों को काला करता है। तो आप ना नेचुरल चीज़ें जब यूज़ करते हो तो थोड़ा धैर्य की ज़रूरत होती है। ये नहीं कि हमने थोड़े से दिन लगाया, अरे भैया फ़र्क नहीं पड़ा, ऐसा नहीं होता है। जैसे हम लोग योगा करते हैं, जब योगा करते रहते हैं करते रहते हैं तो आपको एकदम से ऐसा लगता है कि आपका वेट कम होने लगा। उसी तरह से नेचुरल चीज़ें फ़र्क देती हैं। ये हेयर मास्क मैं अपने बालों में लगा ले रही हूँ और आप देखते हो कि मैं हमेशा ऐसे ऐसे मास्क बताती हूँ, ऐसे ऐसे मेहंदी के तरीके बताती हूँ जिससे आपके बाल काले हो जाएं। तो आप इनको धैर्य से करिए, वीक में दो बार लगाइए। और मैं कह रही थी शैम्पू नहीं करना है, तो इसकी जगह आप एलोवेरा सिर्फ लगा सकते हो, कभी-कभी सिर्फ दही से धो सकते हो, कभी-कभी दही बेसन से धो सकते हो, कभी आप सिकाकाई पाउडर लगा सकते हो अपने बालों से। आपको ऐसा लगेगा कि आपका जो है बाल क्लीन नहीं हुआ, लेकिन बढ़िया से क्लीन हो जाता है। सिकाकाई पाउडर को क्या करना है, आपको दो चम्मच लेना है सिकाकाई पाउडर और उसमें एक चम्मच दही डालना है, या फिर आप नॉर्मल पानी से उसको घोल करके अपने जो शैम्पू के जैसे यूज़ कर लो। तो आप देखोगे आपको ना शैम्पू की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके बाल धीरे-धीरे काले होने लगेंगे और जो बाल सफ़ेद होने वाले हैं वहाँ पर वो रुक जाएंगे और वो भी काले होने लगेंगे। तो धैर्य की ज़रूरत है, थोड़ा आप इनको यूज़ करिए तीन महीने चार महीने। अब आपके जैसे बिल्कुल सफ़ेद हो गए हैं तो उनमें तो फिर थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन सा येलो येलो सा कलर आएगा। हल्दी हमने इसीलिए डाली, हल्दी इचीनेस की प्रॉब्लम को दूर करती है और बालों में अच्छा कलर लाती है। मेहंदी के साथ जब आप हल्दी मिलाते हो तो आप देखोगे आपके बालों का एक अच्छा डार्क सा कलर मिलेगा। तो लेकिन थोड़ा सा धैर्य रखिए। और मैंने जो है मेहंदी का पेड़ भी अपने घर में लगा रखा है, तो उसी का मैंने जो है पत्तियों को काट करके, पत्तियों को निकाल करके और उसको मैंने जो है सुखा लिया था और उसी का पाउडर बनाया था। अगर आपके घर में मेहंदी तो नहीं लगी होगी सबके घर में, तो कोई बात नहीं, आप बाज़ार की मेहंदी पाउडर ले सकते हो और उसको भी आप इस तरह से लगा सकते हो। तो इसको मैंने पूरे बालों में लगा लिया है और इसको करीबन मैं एक घंटा इसी तरह से बालों में लगा हुआ छोड़ दूँगी। पूरे बालों में जड़ों से लेके ऊपर से लेके नीचे तक आपको इस तरह से लगा लेना है और इसको आपको एक घंटे के बाद जो धोना है ना तो नॉर्मल पानी से धोना है। इसके बाद आपको शैम्पू वैम्पू नहीं करना है। आप मेरे हाथों का कलर भी देख सकते हो, काफ़ी अच्छा कलर आ गया है। तो जब आपके हाथों में कलर आ गया तो बालों में तो कलर आ ही जाएगा। तो इसको मैंने पूरे ढंग से पूरे बालों में लगा लिया है और उसके बाद जब मैंने अपने बालों को धोया ना तो आप खुद देख सकते हो मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी हो गए, क्योंकि ये सारी चीज़ें ना कंडीशनर भी करती हैं, बालों को काला भी करती हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि एक बार में दो बार में आपके बाल जड़ से काले हो गए, तो इस तरह के कमेंट्स से कोई नहीं फ़ायदा है। आप नेचुरल चीज़ों को खुद से सोचिए कि नेचुरल चीज़ें फ़ायदा करती हैं, लेकिन धीरे-धीरे करती हैं। आप उनको यूज़ करो। और कलर क्या करता है, डाई क्या करता है, आपके जो काले हैं उनको भी सफ़ेद कर देगा और जड़ से करता है। डाई कितनी जल्दी उतर जाती है। नेचुरल चीज़ें, मेहंदी है, मेहंदी जल्दी नहीं उतरती है, कम से कम आपके बालों में पंद्रह बीस दिन तो आराम से चली जाती है। और मेरी रूट्स तक आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से कलर आ गया है। तो आई होप आज का वीडियो आपने एंजॉय किया होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स जरूर करिएगा और इसको यूज़ करने के बाद इसके कमेंट्स भी मेरे साथ जरूर शेयर करिएगा। Thank you for watching.